हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं डाइट namkeen. बहुत ही टेस्टी बनती है जो, और आप इसे एक महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए फिर हम इसे बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर पतला वाला जो पेपर पोहा आता है ना, वो लेना है। बहुत ही आसानी से मिल जाता है market में। और पैन गरम करना है और इसमें डालना है एक छोटी चम्मच शुद्ध देसी घी और पोहे को इसमें डालकर भूनना है। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखना है और लगातार चलाते हुए हमें इसे भूनना है। बहुत ही जल्दी भुनकर रेडी हो जाएगा और आप जब इसे इस तरह से फ्राई करेंगे ना तो लगातार चलाते रहें ताकि ये जले ना। और इसे हमें ब्राउन कलर नहीं करना है, ये जब फ्राई होता है ना तो ये फूलने लगता है। तो हमारा जो पोहा है वो अच्छे से फ्राई हो गया है तो हम इसे निकाल लेंगे और उसके बाद फिर से छोटी चम्मच थोड़ा सा घी डालेंगे और उसमें डालेंगे मूंगफली के दाने। यहाँ पर मैंने एक कप मूंगफली के दाने लिए हैं और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो इसका कलर एकदम चेंज हो जाएगा, ये ब्राउन हो जाएँगे। और तो जब मूंगफली भी अच्छे से भुन जाए तो हम पहले से जो हमारे पोहे रखे हुए हैं फ्राई किए हुए, उसमें ही हम डाल देंगे मूंगफली और मिक्स कर देंगे। इसके बाद इसे और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हमने थोड़े से यहाँ पर सूखा नारियल लिया है, जिसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो इसे भी हम थोड़ा सा घी डालेंगे और फ्राई करेंगे। इसका भी कलर चेंज करना है हमें। आप इससे भी छोटे टुकड़े कर सकते हैं नारियल के। और थोड़े से मखाने लिए हैं हमने एक कटोरी, और उसी बचे हुए घी में हमने मखाने को भी ड्राई रोस्ट कर लिया है। तो इससे हमारी जो namkeen है वो टेस्टी हो जाएगी और हेल्दी भी हो जाएगी। और जो नारियल है ना वो जब मुंह में आता है तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है जब हम उसे चबाते हैं। अब इसके बाद हम थोड़ा सा namkeen में तड़का लगाएंगे। तो एक चम्मच घी डाला है, राई के दाने डाले हैं और हरी मिर्च को कट करके डाला है। आप मीठी नीम के पत्ते भी डाल सकते हैं। और एक चम्मच डाली है सौंफ और खड़ी धनिया हो आपके पास साबुत धनिया तो आप वो भी डाल सकते हैं एक चम्मच। और इसे अच्छे से जैसे ये फ्राई हो जाएंगे, अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे तो हम इसे तड़के को डाल देंगे अपनी namkeen में। और उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले मसाले जैसे कि हमने यहाँ पर एक चम्मच भुने हुए जीरा पाउडर लिया है और यहाँ पर एक चम्मच हमने चाट मसाला और अमचूर पाउडर मिक्स करके लिया है और एक चम्मच लिया है काली मिर्च का पाउडर और फुल एक चम्मच लिया है हमने काला नमक। और उसके बाद हमने जो मखाने भून कर रखे थे ये भी इसमें डाल देंगे। तो पहले हम इसे थोड़े तोड़ लेंगे, बड़े-बड़े हैं तो, तो आधे-आधे इसके टुकड़े हो जाएंगे तो अच्छे से मिक्स हो जाएंगे namkeen में। और इसे भी हम अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। तो आप हाथ से मिक्स कर लें या चम्मच की सहायता से भी मिक्स कर लें।
बहुत ही फटाफट से बनने वाली ये namkeen है और घर पर बनी है, एकदम हेल्दी namkeen. आप चाय के साथ इसे सर्व करें, मेहमानों को भी दे सकते हैं या शाम की छोटी सी जो भूख होती है ना, उसके लिए बहुत ही अच्छी namkeen है। या आप कहीं जा रहे हैं तो आप इसे ले जा सकते हैं अपने साथ रास्ते के लिए। और थोड़ी सी हम इसमें पिसी हुई चीनी डाल देंगे ना एक चम्मच, तो इसका जो स्वाद है ना वो और दुगना हो जाएगा, बहुत ही अच्छा खट्टा मीठा सा स्वाद आएगा। और अगर आप इसमें चीनी नहीं डालना चाहते हैं तो किशमिश को फ्राई कर लें और फिर किशमिश डाल दें, तो उससे भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, टेस्ट आएगा। तो ये namkeen बनकर रेडी है। आप इसे एयर टाइट डिब्बे में बंद करके रख सकते हैं एक महीने तक के लिए। और recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। इसी तरह के और भी अच्छी recipe.